नमस्कार दोस्तों स्वागता आपका दोस्तों आपको अभिशेक बच्चन की फिल्म देफ बिग बूल तो यादी होगी 2021 के अप्रेल महिने में ये फिल्म रिलीज की गई थी हरसत मेता ने जो स्केम किया था सेर मार्केट में उसके उपर ही आधारिक फिल्म थी अभिशेक बच्चन की माइंड ब्लॉविंग इसमें एक्टिंग थी और दोस्तों अजय देवगन ने फिल्म को प्रोडूस किया था काफी जबरदस्तिय फिल्म थी और दोस्तों इस फिल्म को बहुत जादा पसंद किया गया था तो दोस्तों अब इस फिल्म का पार्ट टू बनने वाला है जिया दोस्तों बिग बूल टू की अनौंस्मेंट हो चुकी है जैसल दोस्तों मैं आपको बदातू आनंद पंडि जो कि एक बड़े फिल्म कार माने जाते हैं बड़ी-बड़ी फिल्मों को प्रोडूस करते हैं उन्हें दोस्तों अब इस बात की गोष्णा की है कि वे बिग बूल टू बनाने जा रहे हैं जी यहां दोस्तों आपको बदातू इससे पहले आलंद पंडिदी अभी कह चुके है कि वे सुपरिष्ट फिल्म देसी बोईज अक्षे कुमार की फिल्म थी उसका भी मतलब एक पुल टू की भी गोष्णा कर दिया कि बिग बूल टू वो वनाएंगे निचित रूप से उन्होंने कर दिया कि स्टेज पर मतलब कि स्क्रिप्ट रकामी समय चल रहा है प्रारेमिक तोर पर इसक्रिप्ट फिल्म की लिखी जा रही है और जल्दी इस फिल्म की ऑपिसे अन उसके राइट्स ले लेंगे वो और उसी बुक पर आधारी थी है उसका अगला पार्ट होगा बिग बुल टू और दोस्तों जहां तक जब उनसे पुछा गया कि इसकी स्टार कास्ट क्या होगी तो इसके बारे में उन्होंने ये काया कि मैं अभिश्यक बच्चन को लेना जिए शक्रिप्ट की स्कृप्ट क किस परकार की सामने आती है अगर इस्क्रिप्ट के अनुसार अगर और किसी एक्टर का चेन करना पड़ा तो वे भी चेन कर सकते हैं लेकिन उन्होंने ये इच्छा जरूर जाहिए कि वह इस रोल में अभिश्यक बचन को लेना चाहते है अब दोस्तों देखते हैं जैसे फिल्म की स्क्रिप्ट कम्प्रिट हो जाती है तो उसके बाद में अभिशेक बचन से बात की जाती है अभिशेक बचन को लिया जाते है उन्हें स्क्रिप्ट पसंद आती है यह सब बाते बात में तेह होगी लेकिन उन्हें इतना जरूर तेह कर दिए हैं कि वे बीक बूल टू बनाने जा रहे हैं दोस्तो आप क्या इस बारे में क्या सोचते हैं कि क्या बीक बूल टू में अभिसेख बचन को नचाहिए या किसी और कलागार को कास्ट किया जा सकते हैं मुझे लगता है कि जो आनद पंडीत है वो डेफिनेटली अभी से बचन कोई इस फिल्म में कास्ट करने वाले हैं तो दोस्तों फिलाल इतना ही अगर चैनल पर नहीं है तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा धन्यवाद चेके